वेलकम दोस्तों आईए आप सभी लोगों का फिर से एक नई वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है विक्की आदव सो दोस्तों फाइनली Poco M5 स्मार्टफोन आचके है हमारे पास जो कि दोस्तों यह रहा मेरे हाथ में आप लोग देख सकते हो दोस्तों इस फोन को हमने इसकी पहली सेल में ही ओर्डर कर दिया था फ्लिप कार्ड से और आज जाके यह फोन हमको डिलिवर हुआ है तो आज इस वीडियो में दोस्तों इसी फोन का अन्भॉक्सिंग करेंगे और इस फोन का सारा जनकारी आपको देंगे तो आप लोग वीडियो पर गाइस बने रही है गा लास तक और अगर दोस्तों आप लोगों को आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे या फिर इंफर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को भी सब्सक् काड के बॉक्स को ओपन करते हैं तो बॉक्स ओपन हो चुका है चलिए अपने फोन के बॉक्स को बाहर निकालते हैं तो यह हमारे फोन का बॉक्स और बॉक्स में क्या रखा हुआ है और बिल रखा हुआ है चलिए इसको भी बाहर निकाल लेते हैं तो यह दोस्तों हमारे फ पिलाल दोस्तों अभी बिल्कों साइड में रखते हैं और आगे बढ़ते हैं यह दोस्तों हमारे फोन का बॉक्स बॉक्स के सामने दोस्तों बड़े बड़े एक्षरों में यहां पे नीचे लिखा हुआ है जो यहां पर की तरफ खोण की ब्रेंडिंग दी गई है और यहां बगल में लिखा हुआ है और यह चले बात है की बात है समार्ट फॉन है बाकि बाक्स के लेफ साइड में दोस्तों पोपो मफाइब लिखा हुआ है और राइट साथ में भी वही चीज़ लिखी हुई है और box के पीछे दोस्तों यहाँ पे हमारे phone की कुछे specifications लिखी हुई मिल जाती है और यह जो phone है दोस्तों यह मैंने IC blue color में मगवाया है और 4G भी 64G वेला variant मगवाया है ओके नो चलिए दोस्तों अब बॉक्स को open करते हैं तो यहां पे वस्त रहरन तो करने को नहीं मिलेगा तो यहां पे सील्स दी गई है तो चलिए इन सील्स को ब्रेक करते हैं और फिर अपने box को open करते हैं और राइट नाव टाइम टो ओपन दा बॉक्स और box open करने पर सबसे पहले दोस्तों हमको एक LED देखने को मिल जाती है यहां पे सामने लिखा हुआ है POCO चलिए इसको open करते हैं तो LED open करने पर दोस्तों हमको सबसे पहले XCM ejector tool देखने को मिल जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या क्या है अंदर तो यहां पर दोस्तों अंदर एक quick start guide रखी हुई है और साथ ही दोस्तों एक clear case भी दिया गया है आपको थैंक्फुली तो इस छोटे से box में दोस्तों आपको यही सारी चीज़े मिल जाती है इन सब चीज़ों को साइड में रखते हैं और आगे बढ़ते हैं तो आप गाइस box में रखा हुआ है हमारा smartphone चलिए इसको बाहर निकाल लेते हैं तो यह देख सकते हैं दोस्तों यह है हमारा smartphone फोन के बारे में आपको पता ही आगे बात करेंगे पहले देख लेते हैं कि और box में क्या-क्या माल माटीरियल रखा हुआ है तो इसको भी हटाते हैं यहां पर दोस्तों बॉक्स में हमको एक 22.5 वाड का एक चार्जिंग अडेप्टर दिया गया है और साथ में दोस्तों एक USB टाइप-C चार्जिंग केबल दी गई है तो यही सब चीज़ें आपको smartphone के साथ बॉक्स में मिल जाती है यहां पर एक section और दिया गया है इसमें कुछ भी नहीं दिया गया है तो बस यही चीज़ें है दोस्तों ओके तो फिलहाल अभी इन सब चीज़ें को दोस्तों साइड में रखते हैं और बात करते हैं अपने smartphone की यह है फोन चले इसको पहले इस पाउच में से बाहर निकालते हैं और इसको भी रिमून पर देते हैं नाव गाइस यू कन सी दा लुक एंड डिजाइन अव दिस फोन डिजाइन दोस्तों इस फोन का मुझे थोड़ा सा सिमिलर लगा है पोको M4 5G की तरह रियर में आपको वैसे ही बड़ा सा कैमरा कट आउट दिया गया है जैसे आपको पात करें तो पीछे लैदर की फिनिसिंग होने की वाज़े से फील दोस्तों बहुत अच्छा देता है ये फोन बाकी फोन दोस्तों हाथ में पकड़ने पर थोड़ा सा लंबा लगता है और वेट भी दोस्तों का थोड़ा सा ज्यादा है 200 ग्राम का जो है वेट है इस फोन क आप ओके नाव दोस्तों आप फोन को अन करते हैं देखते हैं ओन होता है नहीं तो यस फोन ओन हो रहा है तो जब तक दोस्तों फोन और हो रहा है तब तक दोस्तों पोर्ट्स एंड बटन की तरफ थोड़ा सा नजर मार लेते हैं तो यहां पर दोस्तों लेफ साइड में आ पेसल के नहीं दिया गया इस फून में और फोन के राइंड साइड में हमें क्या जिसके आपगउस सिमकाड एक nya का एक मेमिरी का लगा सकते हो और नीचे के तरफ दो आपको में स्पीकर दिये गए राप डिया गया और और हैजी म्यक्रोफ लाधे तैना और दोस्तो फोन अभी ओन हो चुका है बट यहां पर फोन को सेट करना पड़ेगा तो चलिए पहले फोन का जो है कम्प्लीट सेट अप कर लेते हैं फिर आगे बात करते हैं और अभी हम आ चुके है अपने मुवाइल की होम स्क्रीन पर और अब दोस्तों इस फोन की डिस्पल 6.56 इंचेस की फुल एच्टी प्लस IPS LCD डिस्पले मिलती है और जो डिस्पले है वह आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिजाइन में दी गई है और डिस्पले के साइड साइड में जो बैजा से दोस्तों वह आपको काफी कम दिये गया है चिन भी एवरेस साइज का ही दिया ग मिलती है डिस्पले में डिस्पले में डिस्पले में डिस्पले में डिस्पले में डिस्पले में आपको गुरीला गलास 3 की प्रोटेक्शन दी गया है और आप दोस्तों की परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो इस फोन में दोस्तों आपको मीडिया टेक हीलियो जी कर पाएंगे इस फोन से सो नॉर्मल डे टो डे यूजेज में दोस्तों आपको कोई भी दिखत नहीं होगी और गेमिंग परफॉमेंस की बात करें दोस्तों दोस्तों आपको 41.94 जीवी अवेलबल मिलती है बाकी जो फिंगर्पीन सेंसर है दोस्तों वो भी अच्छे से और जल्दी काम करता है काफी इंस्टेंटली हमारे फोन को अनलोग कर देता है और फोन में दोस्तों आपको 5000 अमेज की बैटरी मिलती है और 22.5 वाड का चार्जर म जो मेल चैमरा दोस्तों 50 मिलेंगे हैं बाकी आपको 2 मेगा पिक्सल 005 एकधेंश दिया गया है और 1 2 मेगा 넣고 में अर यह कुछ फोटोश है दोस्तों जो मैंने इस फोन के जरणडर कहा में बात करते हां तो सेल्फिस के बारे में बात करते हैं जलफिस काफी अच्छा देखने को मिलता है सेलफी में और डिटेल्स भी अच्छी आती है कलर्स आपको पूरे नेचरल देखने को मिलेंगे सेलफी में और वहीं दोस्तों रेर कैमरा की बात करें तो रेर कैमरा भी दोस्तों अच्छी फोटो निकालता है इसकी फोटो में भी जो स्कि डिटेल में camera test video आगे लेके आऊँगा तो आगर दोस्तो आपको cameras के बारे में ज़्यादा detailing में जानना है तो आप उस video को देख लेना ठीक है तो यही है दोस्तो सारी कहानी इसी phone की phone दोस्तो आपको कैसा लगा नीचे comment box में मुझे जरूर बताना तो यही थी दोस्तो आज की वीडियो I hope के आपको वीडियो पसंद आई होगी तो आज की वीडियो में दोस्तो बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में thank you